हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज स्टूडेंट आपको समझाने वाला हूं प्रत्यावर्ती जनित्र या डायनेमो। प्रत्यावर्ती धारा जनित्र या प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो का कैसे क्वेश्चन आता है तो आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन ऐसे आएगा, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र या प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो का परिभाषा लिखें, इसकी संरचना और कार्यविधि को समझाओ। तो एक वीडियो में मैं आपको प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो और दूसरे वीडियो में स्टूडेंट आपको समझाऊंगा दिष्ट धारा डायनेमो। तो आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो या जनित्र। तो देखिए कि जनित्र या डायनेमो एक ऐसी युक्ति है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। यह विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करती है। प्रत्यावर्ती धारा जनित्र कहने का मतलब जो धारा उत्पन्न कर रहा है, है ना। एक जनित्र है, एक उपकरण है जो कि किसी प्रकार से किए गए कार्य को धारा के रूप में रूपांतरित कर रहा है। अच्छा, यांत्रिक ऊर्जा क्या है? जैसे आप कोई वर्क कर रहे हो, किसी पदार्थ पर काम कर रहे हैं, अब वो हम काम जो कर रहे हैं उसमें जो ऊर्जा लग रही है वही यांत्रिक ऊर्जा है। जैसे आपने एक पहिया को घुमाया, पहिया को घुमाने में जो ऊर्जा लग रही है ना स्टूडेंट, उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं यांत्रिक ऊर्जा। समझ रहे हैं ना? अब वही ऊर्जा यदि विद्युत ऊर्जा में बदल जाए, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा बड़े-बड़े डैम में, है ना, जहां पानी भरा रहता है, उसमें जो आर्मेचर कुंडली लगी रहती है, तो पानी जो आता है तो वर्क किया जाता है तो वो गतिज ऊर्जा में रहता है। फिर जब वो वस्तु गति करने लगता है तो यांत्रिक ऊर्जा कहलाने लगता है, फिर वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाता है। यानी हम कब किसी प्रकार से जब कोई काम करते हैं तो वो यांत्रिक ऊर्जा होता है। अब उस यांत्रिक ऊर्जा को हम किस में कन्वर्ट कर रहे हैं? विद्युत ऊर्जा में, है ना। तो एक प्रकार का डायनेमो या जनित्र क्या काम करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। समझ गए? कुछ चीजें समझ गए होंगे कि प्रत्यावर्ती जनित्र या डायनेमो एक ऐसी युक्ति है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। यह स्टूडेंट चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, मतलब किसी भी चुंबक के प्रभाव से दूसरे पर चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाना और उस पर प्रेरित धारा उत्पन्न होने की घटना क्या कहलाती है? चुंबकीय प्रेरण कहलाती है। चीजें समझ गए स्टूडेंट? इतना तो क्लियर है। आशा और उम्मीद करता हूं कि इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो की संरचना भी सीखना जरूर। संरचना है क्या क्या? तो पहला नंबर है क्षेत्र चुंबक। जो प्रत्यावर्ती डायनेमो होता है स्टूडेंट, उसमें क्षेत्र चुंबक लगे रहते हैं, मतलब एन और एस। एक आपके पास नाल चुंबक है। नाल चुंबक का मतलब यू आकार का एक चुंबक है जिसके एक सिरे पर एन और दूसरे सिरे पर एस होता है, तो नाल चुंबक होता है, है ना। तो एक छोटे से डायनेमो में हम एक छोटा सा नाल चुंबक का प्रयोग करते हैं, जबकि जब एक बड़ा सा डायनेमो होता है तो उस पर एक शक्तिशाली चुंबक का प्रयोग करते हैं।
तो ये चीज आप डायग्राम पे ही समझ पाओगे। तो देखिए पूरा डायग्राम मैंने विधिवत बनाया, यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका एन और एस, ठीक है ना, ये एन और एस है, दो डायग्राम बना है, एक यहाँ पे एन और एस है। तो ये भी एक नाल चुंबक के बीच आर्मेचर को व्यवस्थित किया जाता है। अब आपको विधिवत समझ में आएगा जब आप अंत तक देखेंगे, इसको पूरा विधिवत समझ में आएगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा इसको समझते जाओ। तो जो यहाँ पर पहला भाग होता है ये आपका एन और एस दिख रहा है ना, ये एन और एस, तो ये क्षण चुंबक है। क्या है स्टूडेंट? क्षण चुंबक है। क्षण चुंबक, सॉरी नाल चुंबक है। नाल चुंबक का मतलब होता है जैसे यू आकार का चुंबक है, उसके दोनों सिरों पर एन और एस, एक सिरे पर एस ध्रुव और एक सिरे पर एन ध्रुव है। दूसरा होता है आपका देख सकते हैं आर्मेचर एबीसीडी। यह एक आयताकार कुंडली एबीसीडी होता है जो कि मुलायम लोहे के पटलित क्रोड पर तांबे के विद्युत तार को सघन रूप से लपेट कर बनाई जाती है। तो ये आप देख सकते हैं डायग्राम में, ये आपका एबीसीडी, ये आर्मेचर कुंडली है। क्या है? आर्मेचर है, ठीक है ना। तो आर्मेचर एबीसीडी है। ये कैसा होता है? आयताकार, देख सकते हैं आयताकार एबीसीडी के रूप में आयताकार है ना, आयताकार होती है। और मुलायम लोहे के क्रोड लेते हैं, उसमें विद्युत तार को सघन रूप से लपेटकर इसको हम बना देते हैं आयताकार के रूप में। क्लियर? इतना समझ गए? आशा और उम्मीद है कि ये तो समझ में आ गया होगा, ठीक। अब तीसरा होता है सर्पी वलय। सर्पी वलय एस वन और एस टू, यहाँ पे एस वन और एस टू मतलब जैसे एक भाग आपका जैसे आयताकार भाग है ना, एक भाग, तो इसके दो सिरे होते हैं, तो एक सिरे पर एस वन और दूसरे सिरे पर एस टू जुड़ा रहता है। एक सिरे पर एस वन मतलब देख सकते हैं सी डी के साइड में, सी डी के साइड में एस टू जुड़ा हुआ है। इधर भी देख सकते हैं सी डी के साइड में ये जो नीचे आता है ना, ये यहाँ, यहाँ एस टू जुड़ा है और इसमें ए बी के साइड में एस वन जुड़ा है, ठीक है। तो डायग्राम में आपको विधिवत समझाऊंगा, बट अभी आप समझ लें कि सर्पी वलय ये तांबे के बने दो समाक्षी वलय एस वन और एस टू होते हैं जो आर्मेचर के एक एक सिरे से जुड़े रहते हैं, ठीक है, साथ साथ उनके घूमते भी रहते हैं। मतलब आर्मेचर जो आयताकार एबीसीडी भाग है उसके एक एक सिरे पर जुड़ा हुआ है, एक सिरा एबी वाले भाग की ओर एस वन जैसे जुड़ा रहता है और दूसरा सी डी वाले भाग की ओर एस टू जुड़ा रहता है, जो कि साथ साथ घूमता रहता है। मैं आपको डायग्राम में समझा देना चाहता हूं। जैसे एस वन है, देख सकते हैं ए बी के इस सिरे पर एस वन जुड़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक, और जो एस टू है वो सी डी वाले भाग ही नीचे तक देख रहे हैं जा रहा है, तो नीचे वाले भाग में। अब यहाँ पर आपको अलग-अलग दिख रहा है कि एक लंबा बना दिया सर, एक छोटा बना दिया। मैं आपको बताना चाहता हूं इसको अलग से दर्शाने के लिए वास्तव में ये एक दूसरे के है ना पास पास ही रहते हैं, है ना, थोड़ा सा गैप होता है, लेकिन यहाँ पर यदि हम यहाँ पे ही दो बना देंगे तो आप समझ नहीं पाओगे, इसलिए एस वन को अलग से दर्शाया गया है और एस टू को अलग से दर्शाया गया है। मतलब एस वन का संबंध एक सिरे से होता है और एस टू का संबंध दूसरे सिरे से होता है। मतलब दोनों जो सर्पी वलय होते हैं एक दूसरे मतलब सिरे से जुड़े रहते हैं, आर्मेचर के एक दूसरे सिरे से जुड़े रहते हैं। अगला पॉइंट है ब्रुश। ब्रुश ये कार्बन या धातु से बनी दो पत्तियां होती हैं, बी वन और बी टू, जिन्हें ब्रुश कहते हैं, ये ब्रुश अपनी स्थिति में स्थिर रहते हैं, मतलब ये घूमते नहीं है, स्थिर रहते हैं। एस वन और एस टू केवल घूमता है, है ना, घूमते हुए सर्पी वलय के संपर्क में बने रहते हैं। मतलब जो बी वन और बी टू है, बी वन और बी टू के स्टूडेंट स्थिर रहता है, केवल एस वन और एस टू घूमता रहता है, है ना। और इसी के घूमने के कारण इसमें जो दिशा है परिवर्तित होती है। पहले जो दिशा होती है स्टूडेंट, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बी वन से बी टू की ओर होती है, समझ रहे हैं ना, बी वन से बी टू की ओर देख सकते हैं, सी डी से आता है तो यहाँ पर एस टू पे जाता है, तो ये बी टू से बी वन की ओर होता है। दूसरे बार ये जो लोड आर है, दूसरे बार जो है तो बी वन से बी टू की ओर होता है। कारण है, सब कुछ समझाऊंगा। तो ये आप संरचना स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अभी थोड़ा सा, फिर आपको कार्य विधि पूरा समझा रहा हूँ। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसका विधिवत नोट्स लेना है आपको ना, तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कांटेक्ट कीजिए, आपको पूरा विधिवत नोट्स दिया जाएगा। हंड्रेड परसेंट नोट्स इसके मिलेंगे। सौ रुपये चार्ज लगता है एक सब्जेक्ट का। ये ब्रूस है, तो जो छोटे छोटे पॉइंट है उनको लिख देता हूं। अब इसका जो कार्य विधि है, सबसे महत्वपूर्ण चीज है कार्य विधि। तो स्टूडेंट कार्य विधि को समझने के लिए थोड़ा सा आपको बेसिक से तैयार करते रहना है, है ना। बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, बस आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए, जैसा कि आप लोगों को पता है स्टूडेंट कि जब भी हम किसी भी छड़ चुंबक के बीच या कि नाल चुंबक के बीच कोई भी कुंडली लाते हैं, कोई भी कुंडली लाते हैं, तो जो बल रेखाएं हैं, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, वो हमेशा एन से निकलकर एस की ओर जाने की प्रवेश कर, मतलब कोशिश करते हैं। अब जब चुंबकीय बल रेखाएं निकलती हैं तो इन चुंबकीय बल रेखाओं या चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कारण जो है स्टूडेंट, ये जो आपका आर्मेचर एबीसीडी है, समझ रहे हैं, इसमें प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। क्या हो जाती है? प्रेरित धारा। समझिएगा कि जब एन और एस के बीच आर्मेचर को रखा जाता है, फिर आपको कैसे लिखना वो भी समझाऊंगा। जब आर्मेचर एन और एस के बीच रखा जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होता है, और यहां से जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलती हैं एन से एस की ओर चलती हैं, तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं वो आर्मेचर को काटती हुई निकलती हैं। अब इस चुंबकीय क्षेत्र रेखा के कारण आर्मेचर पर बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होते रहता है, ठीक है ना, किसमें? बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, जिससे प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है और जिसकी जो दिशा है फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार ज्ञात की जाती है। किसके अनुसार? फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार। और फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम आपको पता होगा कि जैसे कि दाएं हाथ के अंगूठा, तर्जनी और मध्यमों को इस प्रकार फैलाएं कि परस्पर लंबवत हो। अब यदि अंगूठा चालक की दिशा को, ध्यान दीजिएगा, अंगूठा जो आपका चालक की दिशा को और जो आपका तर्जनी है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करे तो मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगी। समझ रहे ना? प्रेरित धारा यदि ऊपर की ओर है स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, तो चुंबकीय क्षेत्र लंबवत 90 डिग्री पर होगा। चुंबकीय क्षेत्र जैसे एन से एस की ओर चुंबकीय क्षेत्र है तो धारा ऊपर की ओर, एक दूसरे के लंबवत होते हैं, समझ रहे हैं? तो यहाँ पे आपको सिर्फ नॉर्मल समझना है कि ये किसके, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार काम करता है, उसी के अनुसार हम धारा पता कर पाते हैं कि धारा की दिशा कहाँ है, ऊपर की ओर है। समझ आए? तो कुछ चीजें मैंने समझाया कि जब एन और एस एक क्षण चुंबक या नाल चुंबक है, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र में क्षण चुंबक का प्रयोग करते हैं, शक्तिशाली चुंबक का प्रयोग करते हैं, लेकिन छोटे से डायनेमो के लिए अपन क्या करते हैं, नाल चुंबक का प्रयोग करते हैं। तो जब आर्मेचर ए बी सी डी को ध्रुव खंड एन एस के बीच घुमाया जाता है तो ये जो एन एस है, एन एस से जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, वो जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो ए बी सी डी से होकर जाती है, अर्थात आर्मेचर जो है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को क्या करती है, काटती है। समझ रहे हैं ना? जिससे स्टूडेंट प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाता है। किसमें प्रेरित धारा उत्पन्न होगा? आर्मेचर में। और इस प्रेरित धारा को किसके अनुसार, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार हम ज्ञात कर सकते हैं इसकी दिशा को। समझिएगा, पहला कंडीशन, जब एबीसीडी एक आर्मेचर, इसको वामावर्त, वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज है ना, दक्षिणावर्त यानी क्लॉकवाइज होता है और एंटी क्लॉकवाइज यानी वामावर्त। तो जब आर्मेचर एबीसीडी को वामावर्त में घुमाया जाता है, कब? वामावर्त में। तो स्टूडेंट कोई भी चीज जब हम घुमातेंगे, घुमाएंगे तो एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे। जैसे मान के चलता हूं अभी ए बी इस साइड है, कुछ देर बाद ये सी डी इधर आएगा, तो इसका डायग्राम ये बन गया, बदल जाता है ना, बदल जाता है, समझ रहे हैं। लेकिन इसके बदलने के साथ साथ चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण इनमें जो प्रेरित धारा की दिशा भी बदल जाएगी। अभी यहां पर देखिए ए से बी की ओर धारा चल रही है, लेकिन फिर आप देखेंगे डी से सी की ओर चलने लगी, ए से बी, फिर बी से सी, सी से डी की ओर, लेकिन यहां पर बदल गई डी से सी, यानी उल्टा हो गई, क्योंकि इसकी जो स्थिति है बदल जाती है। तो जब माना मान के चलते हैं कि ए बी सी डी को वामावर्त में अपन क्या करते हैं, घुमाते हैं, तो जो ए बी की दिशा की ऊपर की ओर और सी डी की दिशा नीचे की ओर होती है। ए बी की दिशा ऊपर की ओर और सी डी की दिशा नीचे की ओर होती है, समझ रहे। तब फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार प्रेरित धारा की जो दिशा है ए बी सी डी की दिशा पे होगी और धारा बी टू से, जैसे भाई यहां से आ रहा है तो कहां पे जाएगा, बी टू पे जाएगा, क्योंकि सी डी का संबंध बी टू से, बी वन, यहाँ सॉरी एस टू से, एस वन से नहीं है, तो सी डी एस टू पे जाएगा और ब्रुश बी वन पे जाएगा, तो यहां से धारा बी टू से बी वन की ओर चलती है, समझ रहे ना। अर्थात ब्रुश जो है बी टू धन ध्रुव पर और बी वन जो है ऋण ध्रुव पर, ऋण, ऋण ध्रुव की भांति कार्य करता है।
इसके अपोजिट द्वितीय अर्धचक्र में भाई एक बार किस चीज को घुमाएंगे तो एक बार आधा घूमेगा, तो ये ए बी इस साइड है। अब जब द्वितीय अर्धचक्र आएगा तो ये बदल जाएगा, ये इधर आएगा, ये इधर आएगा। फिर फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम अनुसार जो धारा की दिशा तो ऊपर होगी, तो अब दिशा क्या हो गई, उल्टा हो गई। देख सकते हैं दिशा क्या हो गई, उल्टा हो गई। अर्धचक्र के पश्चात ए बी और सी डी की स्थितियां बदल जाती है। अब जो सी डी की दिशा है ऊपर की ओर, देख सकते हैं ऊपर की ओर है सी डी में, है ना, और ए बी जो है भुजा नीचे की ओर रह रही है। इस स्थिति में प्रेरित धारा की दिशा डी सी बी ए हो जाती है, डी सी बी ए हो जाती है। आप देख सकते हैं ए बी का संबंध किससे है, एस वन से है, तो धारा ए बी से होकर आ रहा है तो एस वन में आएगा, है ना। ये ब्रूस है, इस धारा को लेगा तो ये जो बी वन है धनात्मक की भांति कार्य करेगा और इसकी दिशा बी टू की ओर चल रही है, मतलब बी टू जो है ऋणात्मक की भांति कार्य करता है। यही पूरा प्रक्रम है और कुछ भी नहीं है, समझ रहे हैं। अब आपको थोड़ा सा कठिन लग रहा होगा कि क्या बता दिया आपने, फिर से समझो। ये एक आपके पास आर्मेचर है, जब किसी भी हम छड़ चुंबक या नाल चुंबक ध्रुवखंड एन और एस के बीच क्या करते हैं, घुमाते हैं, है ना, किसी भी बाह्य माध्यम से घुमाते हैं, समझ रहे हैं। तो ये जो आपका आर्मेचर है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को काटता है, डेफिनेट है, चुंबकीय क्षेत्र रेखा यानी एन से निकलकर एस की ओर चलने की कोशिश करते हैं, तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को काटता है, जिससे बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है और प्रेरित धारा बढ़ने लगती है। अब ये जो धारा की दिशा है, जो धारा की दिशा है वो किसके अनुसार निकालते हैं, तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार होते हैं। तो जब वामावर्त में करते हैं तो अभी इसकी जो धारा की दिशा है ए बी ऊपर की ओर सी और सी डी नीचे की ओर प्रदर्शित करता है, इसलिए धारा की जो दिशा है ए बी सी डी की ओर बहेगी फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम अनुसार। और स्टूडेंट यहाँ पर जो धारा देखिए सी डी का संबंध बी टू से, इसलिए बी टू से बी वन की ओर, तो बी टू धनात्मक और बी वन ऋणात्मक की भांति काम करता है। ठीक है, इतना समझ गए। द्वितीय अर्धचक्र में क्या होता है, द्वितीय अर्धचक्र में बदलेगा, यानी जैसे कि स्थिति बदल जाती है, ए बी जो है आपका बदल जाता है, ए बी जो है बदल जाएगा सी डी की ओर और सी डी है ए बी की ओर आ जाएगा। तो जब सी डी, तो पुनः फ्लेमिंग के बाएं हाथ के, तो सी डी की दिशा ऊपर की ओर हो जाएगी, क्योंकि जो भी एन के पास में आएगा वो ऊपर की ओर धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा, तो धारा की दिशा ऊपर की ओर हो गई, तो ऑलरेडी ए बी जो नीचे की ओर होगी। अब ए बी का संबंध तो एस टू से होता है, ठीक है ना, ए बी सॉरी ए बी का संबंध एस वन से होता है, यहां भी एस वन से है और एस वन से यहां भी रहेगा, क्योंकि ये एस वन एस टू नहीं बदलता है, एक एक सिरे पर ये बद्ध होता है, जुड़ा होता है, इसकी दिशा बदलती नहीं है, समझ रहे। तो ए बी का संबंध एस वन से देख सकते हैं और सी डी का संबंध एस टू से है, तो जो एस वन है बी वन से जुड़ा हुआ है, लेकिन दिशा बदल गई है, तो अब जो धारा की भी दिशा है बदल जाएगी, बी वन से बी टू की ओर हो जाएगी। तो यहां पर बी वन धनात्मक और बी टू ऋणात्मक की भांति कार्य करता है, मतलब धन ध्रुव और ऋण ध्रुव की भांति काम करने लगते हैं। और यही सिद्धांत है स्टूडेंट आपका क्या, तो प्रत्यावर्ती डायनेमो की संरचना के सिद्धांत या कार्यविधि। अब यहां पर जो लोड है आर है, इसी में से तो अपन क्या करते हैं, प्रेरित धारा को अपन किसी भी लोड या किसी भी मतलब संग्राहक में एकत्रित करते जाते हैं। लोड का मतलब क्या है कि वहां से हम धारा ले रहे हैं। तो यहां पर जो आपका एक प्रकार से यांत्रिक ऊर्जा है वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जा, होता जाता है। तो ये हो गया प्रत्यावर्ती धारा जनित्र प्रत्यावर्ती डायनेमो का थोड़ा सा कार्यविधि। क्वेश्चन पेपर में जो आता है वो आपको समझा दिया गया। अगला जो क्वेश्चन रहेगा आपका दिष्ट धारा डायनेमो, उसे भी कंप्लीट करा दूंगा। इसके बाद स्टूडेंट आपको जो है अगला चैप्टर स्टार्ट करके दूंगा, ठीक है। तो आशा और उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आई हुई, पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।